हाँ जी, अब तक तो आपको चल गया होगा पता यार कि Gautam Gambhir ही होने वाले हैं इंडिया के नेक्स्ट Head Coach. अब Gautam Gambhir आ रहे हैं तो भाई Gautam Gambhir वाली चीज़ें होना लाजमी है। तो बंदे ने बहुत सी reports आ रही हैं कि कुछ शर्तें रखी हैं जो वो चाहते हैं कि BCCI फॉलो करे अगर उनको Head Coach बनाना चाहते हैं तो। अभी तक ये reports हैं, कुछ चीज़ें इनमें से कंफर्म्ड भी हैं, लेकिन मैं आपको बताता हूँ भाई वो क्या शर्तें हैं। तो सबसे पहली शर्त और मेरे ख्याल से सबसे बड़ी शर्त भी ये है कि Gautam Gambhir BCCI को बोला है कि भाई जितना कंट्रोल टीम इंडिया का सिलेक्टर्स के पास होगा, जितना कंट्रोल कैप्टन के पास होगा, उतना ही कंट्रोल Gautam Gambhir भी चाहते हैं टीम को रन करने के लिए। और ये सही भी है यार, अगर Gautam Gambhir एक यंग इंडियन टीम का कंट्रोल ले रहे हैं तो एक यंग कैप्टन से आप वैसे डिसीजंस एक्सपेक्ट नहीं कर सकते in the future heading towards 2027 ODI World Cup trophy जीतनी है तो भाई करना पड़ेगा। एक सीनियर खिलाड़ी, एक एक्सपीरियंस खिलाड़ी आपको टीम में चाहिए जो स्ट्रॉन्ग कड़े फैसले ले सके। और फिर से यार वो अनिल कुंबले वाला सीन तो होना नहीं चाहिए कि ड्रेसिंग रूम कॉन्वर्सेशंस लीक हो रही हैं, प्लेयर्स की आपस में बन नहीं रही। मतलब चलो छोड़ो, अनिल कुंबले के पास क्या जाना, अब Gautam Gambhir आ रहे हैं, नया खिलाड़ी है, नए दौर की शुरुआत है, अच्छे से करते हैं। दूसरी शर्त, दूसरी शर्त यह है कि टी ट्वेंटी फॉर्मेट में इस वर्ल्ड कप के बाद सिर्फ और सिर्फ यंग खिलाड़ियों को मौका मिलेगा। मेरे ख्याल से हम लेट हैं इस चीज में, अभी तक हो जाना चाहिए था ये, लेकिन ठीक है, rohit sharma, विराट कोहली ने इतना कुछ करा है भारत के लिए, वो अपने टर्म्स पे जाना डिजर्व करते हैं। लेकिन इस वर्ल्ड कप के बाद आप टी ट्वेंटी में तो बड़े खिलाड़ियों को नहीं देखेंगे, देखेंगे तो सिर्फ यंग खिलाड़ियों को, जैसे कि अभिषेक शर्मा, यशस्वी जायसवाल, ऋतुराज गायकवाड़, ईशान किशन, ऋषभ पंत, मतलब मोटी मोटी आपको ये टीम देखने को मिलेगी। ये भी Gautam Gambhir का कहना है। तीसरी शर्त, तीसरी शर्त Gautam Gambhir की ये है कि जितने भी आप सीनियर खिलाड़ी हैं टीम में, अब सीनियर खिलाड़ी तो हैं भाई, और ट्रांजिशन तो होना ही है, कभी ना कभी ट्रांजिशन होना है। अब वो अपने आप हो जाए या Gautam Gambhir जबरदस्ती करवा दें, वो बात अलग है। तो Gautam Gambhir का कहना है कि चैंपियंस ट्रॉफी 2025 सीनियर खिलाड़ियों का आखिरी मौका होगा, उसके बाद टीम की कमान एक यंग कप्तान, एक नया नंबर तीन, एक नए खिलाड़ियों को दी जाएगी, तभी ट्रांजिशन होगा यार, तभी आप 2026 के बारे में सोच सकते हो, 2027 के बारे में सोच सकते हो, है ना। क्योंकि आपको पता नहीं है कि क्या वो जो भी खिलाड़ी खेल रहे हैं वो 2027 तक कंटिन्यू कर पाएंगे, और अगर कंटिन्यू कर पाते भी हैं तो क्या उसी फॉर्म में कंटिन्यू कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे, मतलब बहुत सी चीजें हैं। अब अगली शर्त यह है कि भारत की जो टेस्ट फॉर्मेट की टीम होगी, टी ट्वेंटी फॉर्मेट की टीम होगी और ओडीआई फॉर्मेट की, मतलब तीनों फॉर्मेट्स की जो टीम होगी वो अलग-अलग होगी। फॉर्मेट स्पेसिफिक प्लेयर्स। अब IPL में किसी ने चार ओवर अच्छे डाल दिए फिर वो टेस्ट टीम में आके नहीं खेलेगा। ऐसे ही IPL में किसी ने तीस बॉल पे साठ जड़ दी ओपनिंग करते करते तो वो टेस्ट क्रिकेट में ओपनिंग करने नहीं उतरेगा। फॉर्मेट स्पेसिफिक टीम होगी। ये हम इंग्लैंड को भी फॉलो करते देखते आ रहे हैं बहुत देर से, ऑस्ट्रेलिया ने भी किसी हद तक फॉलो करा है। तो अगर ये चीज हमें ट्रॉफी लाने में मदद करती है भाई तो क्या ही दिक्कत है, करो भाई जो करना है करो।
अगली शर्त और आखिरी शर्त यह है, और ये कंफर्म भी हो चुकी है कि Gautam Gambhir चाहते हैं कि उनका सपोर्ट स्टाफ खुद आए। अब ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ, कंफर्म बहुत दिन पहले हो चुकी थी, लेकिन इसमें एक नई डेवलपमेंट है। नई डेवलपमेंट ये है कि जॉन्टी रोड्स को चाहते हैं Gautam Gambhir कि हमारे नए फील्डिंग कोच बने। अभी प्रेजेंटली हमारे फील्डिंग कोच हैं दिलीप भाई, वो भी भाई अव्वल दर्जे के कोच हैं, लेकिन हर कोच अपना सपोर्ट स्टाफ लेके आता है। रवि शास्त्री के अंडर अलग था, राहुल द्रविड़ के अंदर अलग है, अनिल कुंबले के अंडर अलग होना चाहिए था। Gautam Gambhir भी जिन लोगों के साथ कंफर्टेबल हैं, जिन लोगों के साथ काम करा है, उस हिसाब से अपना सपोर्ट स्टाफ वो साथ में लेके आ रहे हैं, तो इसमें कोई गलत नहीं है। और भाई गलत कैसे हो सकता है, जॉन्टी रोड्स तो मतलब एक क्या लेवल के खिलाड़ी रह चुके हैं। तो अगर 2027 वर्ल्ड कप तक हमारी टीम एक बेस्ट फील्डिंग आउटफिट बन के उभरती है तो कोई चौंकने वाली बात नहीं होगी। तो भाई ये कुछ शर्तें थी, ये कुछ कंडीशंस थी जो reports आ रही हैं कि Gautam Gambhir चाह रहे हैं कि फुलफिल हो जाए। आपको क्या लगता है इनमें से कौन सी शर्तें सही हैं, कौन सी गलत हैं, ऐसा होना चाहिए नहीं होना चाहिए, बता दो और सब्सक्राइब कर दो यार, मतलब देख लो, मर्जी है, मन है तो कर दो भाई।